जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, मैं विराट चौधरी, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल COMMANDO ACADEMY में। दोस्तों आज का जो वीडियो स्पेशली ये बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो उन लोगों के लिए जो अभी प्रेजेंट टाइम में SSC GD की तैयारी कर रहे हैं, SSC GD 2021 की तैयारी कर रहे हैं। दोस्तों मैं आपको एक दो कुछ चीज़ें पॉइंट बताने वाला हूँ, उनका आपको विशेष ध्यान रखना है। जैसे SSC GD की जो फाइनल मेरिट है वो कैसे बनती है, किस आधार पर बनती है, क्योंकि आप सभी को पता है SSC GD में कई प्रकार के आरक्षण लगे होते हैं, तो इसकी फाइनल मेरिट बनती है और किस आधार पर बनती है। और बहुत सारे बच्चों के फिर बाद में ये मिस्टेक भी होती है और फिर बाद में पूछते भी रहते हैं कि सर मेरे सेम नंबर होने के बावजूद भी मेरा नंबर नहीं आया, या क्या रीज़न है। तो दोस्तों आपका ये डाउट अभी क्लियर कर देता हूँ मैं कि जो इसकी मेरिट बनती है किस आधार पर बनती है, आपको जो फॉर्म अप्लाई करना है तो किस आधार पर करना है ताकि आपको फ़ायदा हो सके, आपको बेनिफिट हो सके और आपको पता भी रहे कि आपकी मेरिट इस अकॉर्डिंग बनती है। क्योंकि बहुत सारे बच्चों को पता ही नहीं होता, फिर वो फार्म जैसे मान लो अगर उनको कोई आरक्षण मिलता है वो नहीं पता। आपको पता है SSC GD की जो मेरिट बनती है उसमें देखो कितने आरक्षण जुड़ते हैं, जैसे OBC, SC, ST, ये तो नॉर्मल जो आरक्षण सबको मिलते हैं वो मिलते हैं। इसके अलावा Naxal area, district area, border area, इनमें अलग अलग, इन जनरल डिस्ट्रिक्ट का अलग, फिर इसकी जो सिटी डिवाइड होती है स्टेट वाइज, डिस्ट्रिक्ट के बाद में स्टेज वाइज भी, फिर पहले तो बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट, फिर जनरल डिस्ट्रिक्ट या फिर नक्सल डिस्ट्रिक्ट, उसके बाद में फिर स्टेट, इस प्रकार से इसकी डिवाइड, सिटी डिवाइड होती है। और फिर स्टेट की जो सिटी होती है वो भी OBC, SC, ST, SP, जो इसमें अलग अलग कैटेगरी होती है उनमें भी डिवाइड होती है। फिर गर्ल्स और बॉयज़, फिर इसमें ये सिटी, तो उसमें मतलब काफ़ी बांग, मतलब काफ़ी बड़ा ये मान के चलिए उलझने होती है, पता नहीं लगता कि कैसे इसकी फाइनल मेरिट आती है। दोस्तों आपने भी देखा होगा कि जब इसकी मेरिट आती है तो बहुत सारे बच्चों के, जब पिछले 2018 की वैकेंसी की जो मेरिट आई थी तो बहुत सारे बच्चे पॉइंट जीरो से पॉइंट वन से रहे और उनको कहीं ना कहीं कहीं तो सेम नंबर पे भी रह जाते हैं। उसका रीज़न क्या होता है दोस्तों, जब इसकी फाइनल मेरिट बनती है उसके आप जब नोटिफिकेशन इसके देखेंगे तो नोटिफिकेशन में कुछ ऐसी चीज़ें लिखी रहती है, उसको आपको शुरू में ही पढ़ लेना बेटर रहता है। अब वीडियो एंड तक देखने का फ़ायदा यह होगा कि कुछ बच्चे ऐसे हैं जो बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं, कुछ नक्सल डिस्ट्रिक्ट से, कुछ जनरल डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं, तो उनको किस प्रकार से फॉर्म में अप्लाई करना चाहिए ताकि उनको फ़ायदा मिल सके और किस आधार पर इसकी मेरिट बनती है। सबसे पहले जो इसकी मेरिट बनती है दोस्तों, सबसे मैं आपको बता दूं, पहला तो हो गया नंबर, यानी जिसके ज़्यादा नंबर है उसका नंबर आ जाएगा। ये तो बेसिक सी चीज़ है, ये तो आपको भी पता होगा, बताने की जरूरत नहीं है, जिसके नंबर ज़्यादा उसकी मेरिट। अब दूसरा, अब अगर नंबर इक्वलिटी हो गई, यानी नंबर हो गए बराबर, तो फिर किसका फर्स्ट चांस पड़ेगा। अब दोस्तों बात आ जाती है नंबर बराबर होने पर, अगर कोई बच्चा जनरल डिस्ट्रिक्ट का है, कोई बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट का है, मतलब अगर सेम ही नंबर का बच्चा, एक जनरल डिस्ट्रिक्ट का है, एक बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट का है, एक नक्सल डिस्ट्रिक्ट का है, तो सबसे पहले नंबर आएगा बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट वाले बच्चे का, ठीक है। फिर अगर नक्सल और जनरल डिस्ट्रिक्ट के दो बच्चे हैं और सेम नंबर है तो पहले नंबर आएगा नक्सल डिस्ट्रिक्ट वाले का। अब मान लो वो बच्चा है वो तीनों के तीनों जनरल डिस्ट्रिक्ट से, ठीक है, सेम ही डिस्ट्रिक्ट से, तो फिर किसका नंबर आएगा, तो उस बच्चे का नंबर आएगा जिसके ए भाग और बी भाग में नंबर ज़्यादा है। अब मान लो इन, इन दो बच्चों के ए भाग और बी भाग में भी नंबर सेम है, फिर क्या होगा, तो फिर उस बच्चे का नंबर आएगा जिसकी आयु ज़्यादा है, यानी जो उम्र में बड़ा है। चलो इनकी उम्र भी सेम मान लो। अब तो अगर उम्र भी सेम आ जाती है तो फिर बनता है कि अल्फ़ाबेट, इनके नाम के जो अल्फ़ाबेट होते हैं उस पर मेरिट बनती है। अगर मान लो किसी का आकाश है और किसी का परवीन है तो पहले नंबर किसका आएगा? आकाश का। तो जो मेरिट बनती है वो इस आधार पे बनती है, इतने एंगल होते हैं इसके मेरिट में सेम नंबर होने के बाद में। अब एक चीज़ मैं बता दूं दोस्तों कि अगर मान लो कोई जनरल डिस्ट्रिक्ट से कोई नक्सल डिस्ट्रिक्ट भी पड़ता है और बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट भी पड़ता है, तो उसकी जो मेरिट बनेगी वो बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट से बनेगी। आप बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट से फॉर्म अप्लाई कर देना, आपकी जो मेरिट बनेगी वो बनेगी बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट से, ठीक है। इस बात का विशेष ध्यान रखना कि आपकी मेरिट कहाँ से बनेगी, बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट से आपकी मेरिट बनेगी अगर आप नक्सल और जनरल डिस्ट्रिक्ट बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हो। अब अगर आप नक्सल या जनरल डिस्ट्रिक्ट से अगर फॉर्म भरना चाहो तो आप नक्सल से भरना, क्योंकि नक्सल डिस्ट्रिक्ट आपको आरक्षण मिलेगा तो बिल्कुल जनरल से काफ़ी मेरिट उसकी लो रहती है, वो नक्सल से भी लो रहती है किसकी, बॉर्डर की। इस बात का आप विशेष ध्यान रखना। अब जो सेम नंबर है मैंने कैटेगरी वाइज बता दिया, हाँ, लेकिन अगर ओबीसी ओबीसी ये चीज़ें भी सेम हो, उसमें ये भी लागू है, वो बच्चा ओबीसी का होना चाहिए। अब ये नहीं कि वो सेम नंबर पे जनरल का होगा तो जनरल की मेरिट अलग रहेगी, मैं केवल ये बता रहा हूँ सेम नंबर पर सेम कैटेगरी में अगर कोई बच्चा होता उसके लिए, नहीं तो सीधी सी बात है एस सी एस टी वाले का पहले आएगा, फिर ओबीसी और फिर जनरल। तो दोस्तों इस प्रकार से इसकी मेरिट बनती है। कहने का मतलब ये है कि अगर आप बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हो तो बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट से फॉर्म में अप्लाई करना ताकि आपका मेरिट में जल्दी नंबर आए, और जनरल नक्सल से बिलोंग करते हो तो नक्सल से, जनरल वाले को कोई आरक्षण मिलता नहीं है, ठीक है। फिर अल्फ़ाबेट आ गए, फिर सेम नंबर जो हो जाते हैं उस पर फिर आपका जो नाम भी मायने रखता है, आपके ए और बी भाग पे भी आपको फोकस करना है। इस बात का मैं, मेरा कहने का मतलब है आपका ए और बी भाग यानी मैथ और रीजनिंग, इस पर आपको फोकस करना। कहीं ना कहीं आपकी मेरिट इसकी वजह से जो 2018 वाली वैकेंसी है लगभग लगभग उसमें 500 से 1000 बच्चे ऐसे हैं जो केवल ए भाग और बी भाग की वजह से नौकरी कर रहे हैं आज, सेम नंबर पर होने के बावजूद भी। यानी ए भाग यानी रीजनिंग और मैथ पर ज़्यादा फोकस करिए बच्चों, क्योंकि रीजनिंग और मैथ के जो आपके नंबर है उसकी वजह से आपको नौकरी लग भी सकते हो और बाहर भी हो सकते हो। इसीलिए ये वीडियो बनाने का जो मेरा मकसद है वो ये है कि आपका ए भाग और बी भाग यानी मैथ और रीजनिंग पे ज़्यादा फोकस करना दोस्तों। जय हिंद, जय।